नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। आइए रुक करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
केजरीवाल ने कहा, कांग्रेस के साथ सीटों के समझौते के बातचीत अंतिम दौर में, गठबंधन की घोषणा जल्द। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि लोकसभा चुनाव के लिए दिल्ली में गठबंधन के लिए कांग्रेस के साथ बातचीत अंतिम चरण में है। इस बारे में जल्द ही गठबंधन की घोषणा की जाएगी। अरविंद केजरीवाल ने पंजाब में स्वतंत्र रूप से संसदीय चुनाव लड़ने के अपने फैसले पर पुनर्विचार करने की संभावना को खारिज कर दिया। वहीं दिल्ली में कांग्रेस के साथ आपके गठबंधन की संभावनाओं के बारे में उन्होंने कहा कि कई दौर की चर्चा हो चुकी है और बातचीत अंतिम चरण में है। कांग्रेस के साथ गठबंधन की घोषणा बहुत जल्द की जाएगी। उन्होंने कहा कि अन्य राज्यों के लिए भी कई दौर की चर्चा हो चुकी है और बातचीत अंतिम चरण में है। आपने पहले कहा था कि वो लोकसभा चुनाव में समझौते के लिए इंडिया गठबंधन के साथ बातचीत कर रही हैं। खासतौर वो गुजरात, हरियाणा, दिल्ली और गोवा के बारे में बात कर रही हैं। आपके राष्ट्रीय महासचिव संगठन संदीप पाठक ने हाल ही में कहा था कि पार्टी ने गुजरात में कांग्रेस के 26 लोकसभा सीटों में से आठ की मांग की है। उन्होंने कहा कि आपने पिछले विधानसभा चुनाव में कुल तेरह फ़ीसदी वोट पाकर पाँच सीटें जीती थीं। गुजरात और आगामी चुनाव के लिए राज्य में आठ लोकसभा सीटों का दावा किया, जबकि शेष अठारह कांग्रेस को देने की पेशकश की। उन्होंने दिल्ली की सात में से एक लोकसभा सीट भी कांग्रेस को देने की पेशकश करते हुए कहा था कि वह इसके लायक भी नहीं है। आपने अब तक गुजरात और असम में दो दो और गोवा में एक सीट पर अपने उम्मीदवारों की एक तरफा घोषणा की है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आरपीएस समाचार। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल आरपीएस समाचार को सब्सक्राइब करें और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाएँ।